Hello everyone, welcome to Mahendra's All India Speed Test discussion. तो आज के speed test के डिस्कशन में जो हमारा एसटी नंबर है स्टेट की, उसके क्वेश्चंस का हम लोग डिस्कशन करते हैं और देखते हैं उनके पॉसिबल आंसर्स क्या थे। तो एस टी नाइन में जो हमारा पहला क्वेश्चन था वो मेंसुरेशन के लॉजिक पे था और ये था एक कॉपर वायर है जिसका आयतन वॉल्यूम हमें दे रखा था, इसको पिघलाकर हमने क्या करा, एक गोला बनाया, तो गोले की त्रिज्या क्या होगी ये बताना है। तो एक चीज हमें समझना पड़ेगा, जब कभी भी कोई वस्तु को पिघलाकर दूसरी वस्तु बनाई जाएगी तो दोनों के आयतन बराबर होते हैं। मतलब कि यहां पर हम जो तार का आयतन है उसको गोले के आयतन के बराबर कर देंगे। तो भाई गोले का जो आयतन होता है, अगर हम गोले के आयतन की बात करें तो वो होता है चार बटा तीन पाई आर क्यूब, चार बटा तीन पाई आर यानी कि त्रिज्या और बराबर छत्तीस पाई। तो होगा क्या, पाई से पाई कट जाएगा, चार इसको नौ बार डिवाइड कर देगा तो नौ तिया सत्ताईस, आर की घात तीन बच्चों बनेगा सत्ताईस, तो आर बराबर कितना आ जाएगा, ये तीन का घनमूल है और उत्तर संख्या बी हमारा आंसर हो जाएगा। अगला सवाल, चौदह पुरुष एक कार्य को चौबीस दिन में कर सकते हैं, दोगुने कार्य को सोलह दिन में करने के लिए और कितने अतिरिक्त और एक्स्ट्रा कितने लोग चाहिए। तो क्या होगा, चौदह पुरुष चौबीस दिन में करते हैं, एम वन डी वन बटे डब्ल्यू वन। भाई कोई भी कार्य हमने मान लिया पूरा भाग है एक, कि एक पूरा कार्य है सौ दस पचास कुछ भी मान सकते हैं। अब मान लिया एक्स लोगों की जरूरत है, सोलह दिन में कराना है कितना, दोगुना, ये आपका कार्य एक था, इसका दोगुना यानी कि दो, आठ बार भाग कर दें, आठ तिया चौबीस, तो एक्स आता है चौदह तिया बयालीस। ये हमारे पास कुल व्यक्तियों की संख्या को प्रदर्शित करता है कि इसमें जो नए लोग आए हुए हैं वो भी मिले हुए हैं। हमें पूछा क्या था, अतिरिक्त कितने, तो जो डिफरेंस आएगा, जो इनके बीच का अंतर आएगा, किसका, बयालीस में से पहले वाले पुरुष को माइनस कर दीजिए अट्ठाईस, तो अट्ठाईस एक्स्ट्रा अतिरिक्त लोग आपको चाहिए होंगे कार्य को, दोगुने कार्य को समाप्त करने के लिए। अगला सवाल, एक नाविक धारा के अनुकूल छह मिनट में एक किलोमीटर और धारा के प्रतिकूल एक घंटे में आठ किलोमीटर जाता है। तो जब धारा के अनुकूल धारा की दिशा में कोई नाविक जाएगा तो बी फॉर बोट और डब्ल्यू फॉर वाटर, नाव और धारा की चाल को जोड़ा जाएगा। तो बच्चों चाल होती है हमारे पास दूरी बटा समय, तो पहले वाले में दूरी कितनी है, एक किलोमीटर और छह मिनट है, उसको साठ से भाग करते घंटे में बदल दो, तो नाव और धारा की चाल का योग आ जाएगा आपके पास दस।
और धारा के प्रतिकूल एक घंटे में वो आठ किलोमीटर की दूरी तय करता है। मतलब कि जब वो धारा के प्रतिकूल जाएगा तो होगा क्या, नाव की चाल में से धारा की चाल माइनस करेंगे और दूरी बटा समय जब करोगे तो ये आठ आ जाएगा। हमें बताना क्या है, मान लिया समीकरण नंबर एक है और ये समीकरण नंबर दो है, हमें नाव की चाल बतानी, धारा की चाल बतानी है ना, तो क्या करो, यहां पर देखिए क्या लगता है, दोनों समीकरण को माइनस कर दो, दोनों समीकरण को हम कर देंगे माइनस, माइनस करने पर ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, और फिर क्या होगा, W कट जाएगा, B तो हो जाएगा कैंसिल, सॉरी B कैंसिल होगा, W बचेगा, तो टू डब्ल्यू बराबर बचेगा आपके पास टू, तो W बराबर क्या आ जाएगा, एक किलोमीटर प्रति घंटा। ये हमारा उत्तर बनेगा ऑप्शन संख्या ए। अगला सवाल, एक संख्या है, जब उसको 136 से भाग करते हैं तो शेषफल 36 आता है, उसी संख्या को 17 से भाग करने पर शेषफल क्या आएगा हमें ये बताना है। तो भाई इसमें हम क्या करें, इसमें करने के लिए सीधे सीधे आप क्या करो, शेषफल कितना बच रहा था 36, और 17 से भाग करना है, तो 36 को 17 से भाग कर दो, 17 दूनी 34, 34 के बाद घटाओ 36 में से 2 बचेगा, तो रिमाइंडर यानी कि शेषफल क्या आएगा, इस केस में हमारा शेषफल 2 आ जाएगा। अगला सवाल, चौबीस सौ रुपए की धनराशि है जिसको चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश किया गया, पांच साल बाद दोगुना होता है, तो 20 साल बाद वो धन क्या होगा ये बताना है। भाई क्या बोला है, पांच साल बाद दोगुना, जितने गुना बोला हो उतने पावर जीरो से स्टार्ट करो। जैसे प्रश्न में तीन गुना होता तो तीन की पावर जीरो से, तो दो की पावर जीरो, किसी भी संख्या की घात जीरो है तो उसको वन मानेंगे, वो वन मानेंगे नहीं, वन होता है। दो की पावर एक, दो की पावर दो, दो की पावर तीन, कहां तक ले जाएं इसको? ये जो बीच बीच में अंतर लिखा जा रहा है ना बच्चों, ये अंतर जो है आपके वर्षों का है। पांच वर्ष यहां, पांच वर्ष यहां और पांच वर्ष यहां, तो कितने हो गए पांच दस पंद्रह, मतलब एक पांच वर्ष और आएंगे, एक पांच वर्ष हमें और लिख देना है। तो यहां से क्या हो जाएगा भाई, जीरो एक दो तीन, दो की घात चार। सब लोग जानते हैं दो की घात चार कितना होता है, सोलह। तो अगर आपका प्रिंसिपल मूलधन एक है तो वो सोलह बन जाएगा बीस वर्षों में, सोलह गुना। तो पहले जितना था उसका सोलह गुना कर दो तो धन कितना हो जाएगा, मनी रुपए चौबीस हजार का सोलह गुना कर तो दीजिए, वन टू थ्री, सोलह चौक चौसठ का चार हासिल छह, अड़तीस, तीन लाख चौरासी हजार, और इस आधार पे हमारा आंसर डी बनेगा।
अब एक इलेक्ट्रिसिटी का बिल है, देय तिथि से पहले अगर किया जाए तो चार परसेंट की कटौती मिलती है, छूट मिलती है। ठीक, अगर एक व्यक्ति को तेरह रुपए की कटौती मिली तो बिल की राशि क्या है बताना है। अरे भाई सब जानते हैं जितने प्रतिशत कटौती हुई उतने प्रतिशत उतने ही रुपए कम होंगे। तो कहने का मतलब चार प्रतिशत का मान तेरह है, कुल बिल अगर आपको निकालना है तो आप सौ का मान निकाल दें, सौ प्रतिशत का, तो पच्चीस से गुणा कर देंगे, पच्चीस तिया पिछहत्तर का पांच, हासिल लगे सात, पच्चीस दूनी पच्चीस का पच्चीस सात, पच्चीस तिया पिछहत्तर का पांच सात, पच्चीस से पच्चीस सात बत्तीस, तीन सौ पच्चीस रुपए हमारा ऑप्शन संख्या सी इसका उत्तर बनेगा। पचहत्तर सात बत्तीस। ठीक, अगला क्या लिखा है, यदि अंकित मूल्य पर तीस प्रतिशत की छूट और बीस और दस प्रतिशत की दो क्रमागत छूट के साथ विक्रय मूल्य का अंतर बहत्तर है तो अंकित मूल्य ज्ञात करें। क्या करेंगे इसके लिए? आप ये देखो बीस प्रतिशत और दस प्रतिशत की समतुल्य एकल प्रतिशत छूट कितनी होगी। तो भाई देखो पहले वाले में छूट यानी कि डिस्काउंट, पहला वाला है आपका तीस परसेंट, जो आपका डिस्काउंट दूसरा वाला है वो कुल बीस प्रतिशत और दस प्रतिशत एक साथ किसके बराबर होगा, x प्लस वाई माइनस, ध्यान रखना यह माइनस आता है जब डिस्काउंट की बात होती है, जब डिस्काउंट की बात होती है। तो बच्चों ये बनता है आपका अट्ठाईस प्रतिशत। कितना अंतर आया, दो प्रतिशत का, उसका मान बहत्तर के बराबर, तो एक प्रतिशत का मान छत्तीस के बराबर। किसी भी वस्तु का मूलधन स्वयं में सौ प्रतिशत के बराबर होता है, तो छत्तीस की सौ से गुणा कर देंगे, छत्तीस सौ आ जाएगा और ऑप्शन संख्या ए हमारा उत्तर होगा। जितना आपके छूट में अंतर मिलेगी उतना ही विक्रय मूल्य में अंतर पहुंच जाएगा। अगला सवाल, ये बड़ा बढ़िया सवाल है। क्या है, P और Q अंकों को दर्शाते हैं, तो इसमें Q का अधिकतम मान क्या होगा ये बताना है। मतलब ये हमारे तीन अंकों की संख्याएं हैं, ठीक, पांच पी नौ तीन सौ सत्ताईस दो क्यू आठ, ठीक, तो उसमें Q का अधिकतम मान क्या होगा? भाई हमें पता है ये इकाई ढाई सैकड़ा वन टेंस हंड्रेड के फॉर्म में होते हैं। तो जरा इस संख्या को तोड़ो तो जो सौवें स्थान पर है पांच, उसको मैं पांच गुणा सौ लिखूंगा। बीच वाला जो P है वो दसवें स्थान पर है, ठीक, दसवें स्थान पर है, तो क्या लिखा जाएगा, पी आपके दसवें स्थान पर है तो दस गुणा पी, ये हो गया। और आपका नौ जो है पहले स्थान पर है <clears throat> तो उसको हम नौ गुणा एक या फिर कहो नौ एक से लिखें। ऐसे ही तीन सौ सत्ताईस की बात करो, इसको हम तीन सौ और बीस और सात लिख सकते हैं, क्योंकि ये दहाई का स्थान है, ये आपका बीच का स्थान है, यानी कि सॉरी सैकड़े का स्थान, दहाई का स्थान और प्रथम स्थान यानी कि इकाई का मान। अब आ जाओ जरा क्यू एट पर, टू क्यू एट पर, तो क्या होगा, तो दो गुणा सौ और क्यू, क्यू है आपके दहाई के स्थान पर दस गुणा क्यू और एट, एट तो आपके इकाई के स्थान पर है, तो क्या होगा, पांच तीन आठ दो दस, ठीक दस हो गया, मतलब कि ये सारे इन सबको जोड़ें तो ये बन गया हमारा एक हजार, ठीक। अब इसको जोड़ो तो ये बन जाएगा आपका दस पी प्लस क्यू और प्लस बीस, ठीक। तो देखो बीस और नौ उनतीस, उनतीस और सात, उनतीस सात कितना, छत्तीस आठ चवालीस, मतलब कि चवालीस तो ये हो गया ये। अच्छा एक और चीज, टेन पी बचा हमारे पास, टेन पी बचा। पूछा क्या है क्वेश्चन ने, बोला था कि भाई क्यू का अधिकतम मान क्या होगा, क्यू का मान अधिकतम कब होगा, क्यू तब अधिकतम होगा जब पी जीरो हो जाए, जब पी आपका जीरो हो जाए, जब पी बराबर आपको जीरो मिले। तो ये तो जीरो हो गया, तो भाई संख्याओं का योग कितना आ गया एक हजार चवालीस। तो हम क्या लिखेंगे, एक हजार चवालीस प्लस और दूसरा कहाँ गया दस क्यू, तो हम बोलेंगे दस क्यू बराबर एक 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 चार माइनस एक हजार चवालीस। तो दस क्यू बराबर कितना आ जाएगा, इनका अंतर कितना हो जाएगा सत्तर, सत्तर बनेगा, चार में चार गया जीरो, ग्यारह में चार गया सात, तो क्यू बराबर कितना आ जाएगा आपका सात आ जाएगा। ऑप्शन संख्या सी हमारा उत्तर होगा। अगले सवाल पे चलते हैं। पंद्रह वस्तुओं का पुस्तकों का क्रय मूल्य बीस पुस्तकों के विक्रय मूल्य के बराबर है, मतलब पंद्रह वस्तुओं का सीपी पंद्रह का एसपी बीस के बराबर है, तो सीपी बटे एसपी क्या होगा, बीस बटे पंद्रह, पांच से काट दो, पांच चौक बीस, पांच तीन पंद्रह। भाई चार की वस्तु को, मतलब चार आपका क्रय मूल्य है, तीन विक्रय मूल्य है, तो हानि कितनी हो गई एक यूनिट की। तो हानि का प्रतिशत क्या होगा, हानि का प्रतिशत होगा एक बटा क्रय मूल्य गुणा सौ।
तो यहां से हमारा आंसर आ जाएगा पच्चीस प्रतिशत। अगला सवाल, x की घात तीन प्लस y की घात तीन नौ है, x प्लस वाई बराबर तीन है, तो x की घात चार और y की घात चार का मान बताना है। क्या करेंगे? वैल्यू पुटिंग करेंगे। भाई अगर मैं x बराबर दो लगा दूं और y बराबर एक लगा दूं तो क्या ये दोनों समीकरण संतुलित हो जाती हैं? दो की घात तीन आठ प्लस एक नौ, दो प्लस एक बराबर तीन, हाँ हो रही है। अगर है तो वही x और y का मान आप यहां पर लगा दो, आपको उत्तर मिल जाएगा। x की घात चार प्लस y की घात चार बराबर दो की घात चार प्लस एक की घात तीन, तो बनेगा सोलह प्लस एक और हमारा उत्तर यहां से आ जाएगा आपका सत्रह। ऑप्शन संख्या सी सही उत्तर होगा। वैल्यू पुटिंग से कर ले, मान रखते जाए, आंसर मिल जाएगा। थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे तो मान लगाना भी आ जाएगा। ठीक, तो ये हमारे एसटी में क्वेश्चंस के डिस्कशन थे। इसी तरह से छोटी छोटी चीजों के अप्रोच, बहुत सारी कैलकुलेशन को दिमाग में करना है, कोशिश करना है कि बहुत कम से कम लिखना पड़े और प्रश्नों को सर, सर हल करेंगे तो जल्द से जल्द प्रश्न हल हो जाएंगे। बीजगणित के सवालों में वैल्यू पुटिंग, मान रखकर सॉल्व करना, जैसे जैसे प्रैक्टिस करते जाएंगे आपके दिमाग में खुद ही आइडिया सेट होता जाएगा कि इसमें यहाँ पर मान रख के करना है या नहीं करना है। ओके, तो आगे वाले Exams के लिए good luck, thank you class.